नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृश्चिक राशि वालों, वो कौन से तीन काम हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए, वरना जीवन में आप परेशानी में फंस सकते हैं। हालांकि आपको आज हम बहुत विस्तार से बताने वाले हैं और कुछ जीवन की सच्चाई भी आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि का आधारित है। वृश्चिक राशि मंगल की राशि है और यहाँ पर वृश्चिक वालों का संबंध चंद्रमा से बहुत गहरा होता है। लेकिन आज हमारा टॉपिक कुछ और है, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमने इसलिए कहा क्योंकि ये बोलते बहुत अच्छा है, लिखते बहुत अच्छा है, लोगों को साथ लेकर चलना भी नहीं आता है, अच्छे पॉलिटिशियन होते हैं, लेकिन थोड़ी सी मानसिक तौर पर इन्हें परेशानी भी होती है। तो चलिए सबसे पहले तो हम आपको दो चार बातें बता दें जो एक जीवन की सच्चाई है। होता क्या है ना, अक्सर बहुत बार ऐसा होता है कि सही समय पर हम बहुत सारे काम नहीं कर पाते हैं। वैसे तो वृश्चिक वाले समय के पाबंद होते हैं और खुशकिस्मत भी होते हैं, बहुत मामले में निगेटिव पक्ष होता है। किसी से अगर बदला लेने की सोच लें तो बदला भी बिना लिए रहते ही नहीं। दूसरी तरफ कभी-कभी अक्सर ये हालांकि सबके साथ होता है, होता क्या है ना, हम अपनी गलतियों पर पर्दा डालना चाहते हैं। यानी जब हम असफल हो जाते हैं तो चाहते, हमें पता है हमारी गलती है, लेकिन चाहते हैं जैसे हम अपने मन को समझा लें, नहीं नहीं हमने गलती नहीं किया, उसने ऐसा कहा कर दिए इसलिए गलत हो गया। तो ये दिल को सुकून पहुंचाने के लिए तो अच्छा है, लेकिन अगर बार-बार आप ऐसा करोगे तो फिर सफल कैसे होगे। इसलिए अपनी गलती को पहचानिए और अपनी इज्जत को बचाना अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी गलती स्वीकार करने से आगे बढ़ने में ज़्यादा आपको मौके मिलते हैं आगे बढ़ने के और सबका साथ भी मिलता है। तो असफलता के लिए दूसरे को दोष मत दीजिए, अपनी कमियों को दूर कीजिए, छुपाइए मत। छुपाने लगेंगे तो कमियों का भंडार हो जाएगा और अंबार लग जाएगा और फिर आप मुश्किल में पड़ जाएंगे। आप बहुत ज्ञानी होते हैं, लेकिन कभी-कभी दूसरों की सहानुभूति पाने के लिए भी आप कुछ ऐसी चीज़ें करते हैं जो आपको शोभा नहीं देता। आप स्ट्रांग हैं तो स्ट्रांग बनकर ही रहिए। झूठी सफलता के लिए कभी भी आप बहाने मत बनाइए। वैसे आप ऐसा नहीं करते, कभी-कभी हो जाता है, तो इन चीज़ों से भी आपको बचना चाहिए। और एक सबसे सामान्य बात क्या है, आपके जीवन में जीवन साथी आपके बहुत समझदार मिलते हैं, चाहे आप महिला हैं या पुरुष हैं। जीवन साथी से आपको लगाव लगाव भी होता है और वो बहुत बखूबी आपको भी संभालते हैं और आपके घर को भी।
अब ऐसे में सब कुछ जब बेहतर है तो फिर जीवन में ऐसा क्या आपने कर दिया कि जीवन आपकी बर्बादी के कगार पर पहुंच जाता है? ऐसा क्या करें कि जीवन आपका सुधर जाए? कभी-कभी होता क्या है, दो चार बार जब हम हार मानते हैं किसी चीज़ से, दो चार बार में जब आपको लगता है कि नहीं अब हो नहीं पा रहा है, तब कहते हैं हमारी किस्मत ही खराब है, वृश्चिक राशि होना ही सबसे बड़ी खराबी है। पर ऐसा नहीं होता। आप कर्म करने पर विश्वास रखिए। जिस दिन आप भाग्य के भरोसे बैठेंगे उस दिन बहुत कुछ हाथों से छूट जाएगा। कर्म कीजिए, सफलता तो मिलनी तय है, क्योंकि सफल होना दूसरी बात है, कर्म करना दूसरी बात है, किस्मत तीसरी बात है। लेकिन 50% हमारा किस्मत भी साथ देता है और 50% आपका काम करने का तरीका भी काम करता है। कभी भी कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। आप जो भी करते हैं उसमें ही मन लगाएं, दिल लगाएं। आपके पास खाली समय है तो अपनों, अपने जो आपके सपने हैं, कभी आपने बचपन में ही देखे हैं, तो उसे सपनों को आप पूरा करने में वक्त बिताएं। यकीन मानिए, ये जो मन में तमाम तरह के कभी कहीं दबे हुए आपके कुछ सपने हैं, तो वो अगर धरातल पे उतरेंगे तो आपको सफल भी बनाएंगे। हालांकि आप थोड़े खर्चीले होते हैं और अक्सर होता है कि पैसा महीने के अंत तक आते आते खाली हो जाते हैं आपके हाथ। शॉपिंग करते भी हैं और सबकी हेल्प भी करते हैं। तो यहाँ पर अपने जीवन साथी को धन का मैनेजमेंट करने दें। यकीन मानिए आप बहुत आसानी से आपके पास धन भी रहेगा और बचेगा भी। लेकिन आज चूँकि हमारा टॉपिक कुछ और है तो आज हम अब सिर्फ आपके बारे में बात करते हैं। अब हम आपको फ़िलहाल अभी तक हमने आपके मनोबल को उठाने की कोशिश की है। अगर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। वृश्चिक वाले जो होते हैं ना, इनके जीवन में संघर्ष बहुत होता है। ऐसा नहीं है कि स्ट्रांग है तो संघर्ष नहीं होगा, होता है ना। इनके जीवन में जितनी भी इनकी इच्छाएं हैं, महत्वाकांक्षाएं हैं, ये आगे बढ़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर अवरोध बहुत आता है। यानी अपने सपनों को पूरा करने के लिए सबसे ज़्यादा संघर्ष होता है जीवन में। तो ऐसे में सपनों को पूरा करने के लिए दिन रात एक करें और उन्हीं चीज़ों को आप जीने की कोशिश करें जो आपको लग रहा है पूरा होगा। लेकिन हाँ, खाली से मत, मत बैठिएगा, इधर उधर मत कीजिएगा। कुछ काम है जो नहीं करना चाहिए, जैसे कि वृश्चिक राशि वालों के को काला रंग आपको सूट नहीं करता है, इसलिए इस्तेमाल करने से आपको बचना चाहिए। तो काला रंग आपको भूलकर भी नहीं पहनना है, नहीं तो आपके अगर आपने काला रंग इस्तेमाल करना शुरू कर दिया या फिर इस्तेमाल करते हैं तो एक तो पारिवारिक जीवन में बाधाएं आएंगी, और बेवजह सेपरेशन की समस्याएँ आएँगी, बेवजह तनाव बढ़ेंगे। और अगर आप जॉब करते हैं तो आप देखिएगा ऑफिस का माहौल भी खराब होगा, क्योंकि ये रंग आपको सूट नहीं करता है। इसलिए कम से कम इस्तेमाल करें काला रंग। अब आपका यूनिफॉर्म है तो कोई बात नहीं, लेकिन आप कम से कम घर में मत पहनिए। हमने कहा कम से कम इस्तेमाल करें, जितना ज़्यादा संभव हो इस्तेमाल करने से बचिए। काला रंग हर हाल में आपके लिए परेशानी का कारण बनता है। कभी आप सोच कर देखिएगा, आपने कभी काला रंग पहना है तो क्या सच में ऐसा कुछ हो रहा है? अब हम अगर दूसरी बात करें तो वो कौन सी चीज़ें जो आपको नहीं करनी चाहिए, तो वो है अपने पिता और अपने भाई के साथ रिश्ता कभी भी मत तोड़िएगा, कभी भी उनसे दूरी बनाकर मत रखिएगा। अक्सर होता है वृश्चिक राशि वालों के साथ संपत्ति का विवाद होता है और यहाँ पर पिता और भाई के साथ रिश्ते में खटास आ जाते हैं। तो इन रिश्तों को आप संभाल कर रखिए और इन रिश्तों को आप बेहतर रखेंगे तो जीवन में आपका मान सम्मान यश बढ़ेगा, सुख सुविधाएँ भी मिलेंगी। ये दोनों रिश्ते आपके सूर्य से कंट्रोल होते हैं और सूर्य को बेहतर करने का सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आप अपने पिता और अपने भाई से रिश्ते बेहतर रखें। अगर दूरियाँ आ रही है तो इसका मतलब है आपका सूर्य गड़बड़ है। सूर्य भगवान को प्रणाम कीजिए और उनसे आप प्रार्थना कीजिए, यकीन मानिए ये रिश्ते भी बेहतर होंगे और इस रिश्ते को आप बेहतर बनाए रखिए। और सबसे अंत में हम आपको बताना चाहेंगे, आपकी सबसे बड़ी जो कमजोरी है जिसके कारण आप परेशान रहते हैं वो होता है बार-बार परिवर्तन करने की बुरी आदत। हालांकि ये राशिगत गुण है, लेकिन आप इसको ठीक कर सकते हैं, आप में उतना है जज्बा। बार-बार कोई भी काम में परिवर्तन करने की जो बुरी आदत है, साथ ही कभी-कभी आप नशे के भी शिकार हो जाते हैं। आपको इस कमजोरी पर भी काम करना चाहिए, नहीं तो बेवजह जीवन में परेशानियां बढ़ेगी। और तीसरी बात, वृश्चिक राशि वाले दूसरों के भलाई करने के चक्कर में अपना नुकसान कर लेते हैं। जब भी किसी का देखते हैं कि वो दिक्कत में है तो ये नहीं सोचते हैं कि आपके पास, मान लेते हैं आपके पास सौ रुपये हैं, आप किसी को उस सौ रुपये का ज़रूरत है, लेकिन आपको भी उस सौ रुपये की आवश्यकता है, आपको मेडिसिन लेने हैं मान के चलते हैं, लेकिन आपको, आपके लिए बहुत ज़रूरी है, पर आपको लगता है नहीं सौ रुपये के उसका भला होगा, तो आप वो अपना ही भलाई का वाला चीज़ छोड़ देते हैं। तो दूसरों के भला करने के चक्कर में आप अपना नुकसान कर लेते हैं और यह चीज़ें आपके लिए सबसे ज़्यादा गड़बड़ होती है। तो आपको इन चीज़ों पर भी काम करना चाहिए। इसलिए हमने कहा आपका जीवन साथी आपके धन के मैनेजमेंट को बेहतर संभाल सकता है। आपके हाथों में पैसे टिकते नहीं हैं और इसके पीछे थोड़ी सी नीच का चंद्रमा का भी यहाँ पर हाथ होता है, तो इसको ठीक करने के लिए नियमित रूप से दूध पीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सफ़ेद रंग, लाइट ब्राइट वाइट टाइप का कलर यूज कीजिए। आप सफ़ेद रुमाल भी यूज कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना, आपकी जो ये कमजोरियां हैं जिसके कारण आप बर्बाद होने के रास्ते पे चले जा रहे हैं, बढ़े जा रहे हैं, उसको आप ठीक कर पाएंगे और आसानी से जीवन में सफल भी हो पाएंगे। आप चाहें तो रोज़ रात में सोने के पहले ओम सोम सोमाय नमः, ये आपकी किस्मत की चाबी भी है। याद रखिएगा, ये आपकी किस्मत की चाबी भी है। ये मंत्र रोज़ रात में सोने के पहले ओम सोम सोमाय नमः का जितना ज़्यादा हो जप करें, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आपकी आर्थिक स्थिति भी बेहतर हो जाएगी। याद रखिएगा, रोज़ रात में सोने के पहले कम से कम 27 बार या 108 बार जप करके सोइए। एक से सवा महीने में ही फर्क महसूस होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।